नमस्कार, CNEWS Bharat में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ ऋचा सिंह। दिल्ली की सियासत में बड़ा फेरबदल हो गया है और ये फेरबदल किसी और ने नहीं बल्कि दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने किया है। जी हां, केजरीवाल ने जमानत पर जेल से बाहर आने के बाद रविवार को इस्तीफे का ऐलान कर सबको चौंका दिया था। उसके बाद सबकी नजरें इस बात पर टिक गई थी कि दिल्ली की पॉलिटिक्स में अब वो कौन सा ट्रम्प कार्ड चलने वाले हैं और किसे सीएम पद की गद्दी पर बैठाएंगे। लेकिन अब उस चेहरे से पर्दा उठ गया है। जी हां, आम आदमी पार्टी के विधायक दल की बैठक में आतिशी को नया नेता चुन लिया गया है, यानी कि अब आतिशी दिल्ली की नई मुख्यमंत्री होंगी। ऐसे में इस बात को लेकर भी चर्चा हो रही है कि क्या स्वाति मालीवाल प्रकरण ने मुख्यमंत्री की कुर्सी तक पहुंचने के लिए आतिशी की राह आसान कर दी। आगे जानते हैं हमारी इस खास रिपोर्ट में। दिल्ली को एक बार फिर महिला मुख्यमंत्री मिलने जा रही है। अरविंद केजरीवाल सीएम पद छोड़ रहे हैं और उनकी जगह आम आदमी पार्टी ने मंत्री आतिशी को सीएम पद की कमान सौंपने का फैसला किया है। बैठक में अरविंद केजरीवाल ने आतिशी के नाम का प्रस्ताव रखा और उनके नाम मोहर लगी। सभी विधायकों ने खड़े होकर प्रस्ताव को स्वीकार भी किया। आतिशी दिल्ली की तीसरी महिला मुख्यमंत्री हैं। इससे पहले सुषमा स्वराज और शीला दीक्षित इस पद पर काबिज हो चुकी हैं। वहीं अरविंद केजरीवाल के इस्तीफा देने की घोषणा के बाद सीएम पद की रेस में कुल सात नाम शामिल थे, लेकिन कहा जा रहा है कि स्वाति मालीवाल प्रकरण की वजह से आतिशी सीएम की रेस जीत गई। दरअसल दिल्ली महिला आयोग के पूर्व अध्यक्ष और राज्यसभा सांसद स्वाति मालीवाल की गिनती आम आदमी पार्टी के सबसे मुखर नेताओं में होती थी। आम आदमी पार्टी की महिला नेताओं की कतार में स्वाति का नाम सबसे आगे हुआ करता था, लेकिन सीएम हाउस में अपने साथ हुई मारपीट के प्रकरण के बाद स्वाति पार्टी के लिए मुश्किल का सबब बन गई हैं। स्वाति संसद के भीतर और बाहर आम आदमी पार्टी को घेर रही हैं। उनके प्रकरण को लेकर विपक्षी पार्टियां भी सीएम केजरीवाल पर हमलावर हैं, खासकर भारतीय जनता पार्टी। ऐसे में विधानसभा चुनाव में भी स्वाति मालीवाल आम आदमी पार्टी के खिलाफ सड़कों पर उतरी देखे तो हैरानी नहीं होगी। ऐसे में उन्हें जवाब देने के लिए केजरीवाल के पास आतिशी जैसा मुखर चेहरा जरूरी था। आतिशी ये काम किसी भी दूसरे नेता की तुलना में ज्यादा बेहतर तरीके से कर पाएंगी। दिल्ली में आम आदमी पार्टी की कामयाबी के पीछे महिला वोट बैंक का बड़ा रोल रहा है और अब सीएम के लिए आतिशी का नाम आगे किया जाना बताता है कि पार्टी अपने कोर वोट बैंक को लेकर कोई रिस्क लेना नहीं चाहती है। जाहिर है पिछले 10 साल से बीजेपी का देश भर में डंका बजा हुआ है। वो एक के बाद एक राज्यों में सरकार बनाती जा रही है, लेकिन दिल्ली उनके लिए अभेद्य किला बनी हुई है। लोकसभा चुनाव में क्लीन स्वीप करने के बाद बीजेपी को इस बार अपने लिए अच्छी उम्मीदें हैं। पार्टी की नई नवेली सांसद बांसुरी स्वराज सरकार के खिलाफ मुखर हैं, तो वहीं अमेठी से लोकसभा चुनाव हारने के बाद बीजेपी के सदस्यता अभियान के दौरान स्मृति ईरानी भी दिल्ली में खासी सक्रिय नजर आईं।
ऐसे में आने वाले विधानसभा चुनाव में बीजेपी भी गर्ल कार्ड खेल सकती है। फिलहाल इस खास रिपोर्ट में बस इतना ही। देश दुनिया की तमाम खबरों की जानकारी के लिए आप देखते रहिए CNEWS Bharat, हर खबर आपके साथ, आपके हाथ।